पूज़ा के बीच कायरव नाइरा को लेने पहुँच जाएगा, जिसके बाद नाइरा उसे रूम में ले जाएगी कार्तिक को लगेगा कहीं नाइरा कायरव को गोईंगा हाउस से ले तो नहीं गई पूज़ा के बाद नक्ष वहाँ नाइरा को लेने पहुँच जाएगा, कार्तिक नाइरा को बुलाने जाएगा, जिस बीच वो वेदी को और नाइरा दोनों के बारे में सोचेगा रूम में पहुच कर कार्तिक नाइरा और कायरव को बेट पर सोता देख काफी खुश होगा, नाइरा के चेहरे पर सुकून देख कार्तिक की आँख में आसू आ जाएगे जिसके बाद नायरा की तरह कायरव को खराटे लेता देख कार्टिक और भी जादा खुश हो जाएगा नायरा नक्स से मिलने जाएगे और उसे कहेगी कि वो गोइंग का हाउस में रुखना चाहती है ताकि कायरव की तब्यक जल्दी से जल्दी ठीक हो सके नायरा कार्टिक को कहेगी कि इस घर में रुखने का फैसला उन दोनों का नहीं बलकि वेदिका का होना चाहिए नायरा वेदिका से पूछेगी कि क्या वो और कायरव कायरव की भलाई के लिए इस घर में रह सकते हैं जिसे सुन वेदिका अपसट हो जाएगी अगले दिन कायरव ब्रेकफास्ट के वक्त बार बार नायरा को याद करेगा वहीं वेदिका नायरा को रूम में ब्रेकफास्ट देगी जिसे चख कर नायरा को पता चल जाएगा कि वो कार्टिक ने बनाया है अपकमिंग एपिसोड में एक बड़ा ट्विस्ट आएगा जब कायरव को कार्टिक और नायरा के रिष्टे का सच पता चल जाएगा